मार्केट में रंग बिरंगा साग दस्तक तो लेने लगी है सब्जियों की तरह। तो मैंने सोचा क्यों ना चलिए आज बनाते हैं मिक्स साग। जी हाँ, जो खाने में भी टेस्टी लगेगा अब बनाना भी बिल्कुल आसान है। तो मैंने यहाँ तीन तरह के साग का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने सबसे पहले सोवा लिया है और यहाँ पर मैं पालक ली हूँ, सोवा और पालक, और ये रहा बथुआ। मैं यहाँ तीन तरह के साग को मिक्स करके बनाऊँगी। तो सबसे पहले सोवा को हम साफ़ कर लेते हैं, इसके डंठल को इस तरह से जो कचरा वगैरह होगा उसको निकाल देंगे, इसके जड़ को हम काट कर अलग कर देंगे। इस तरह से देखिए सोवा को मैंने साफ़ कर लिया है। इस तरह एक एक करके सारे सोवा को साफ़ कर लेंगे। इधर मैं पालक को भी साफ़ करके दिखाती हूँ, इसके जड़ को काट लिया है। अब इस तरह से बथुए के जड़ को भी हम काट कर अलग कर देंगे और इस तरह से सारे सोवा को, मतलब सारे सब्जियों को हम धुल कर ले लेंगे। सारे साग को मैंने इसे धुल कर रख दिया है, पानी में निथर चुका है। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ सोवा की कटिंग कर देती हूँ। मैं इसे बीच में से काट कर दो भागों में कर दे रही हूँ और इस तरह से फोल्ड कर देंगे। मैं इस तरह से साग काटती हूँ, ये मुझे आसान पड़ता है काटना। आपको जैसा मन करे उस तरह से आप साग को काट सकते हैं। और ये देखिए जितना बारीक काटेंगे ना साग उतना जल्दी गल जाएगा और आपको मेहनत कम करना पड़ेगा। तो ये सारा सोवा गया थाली में। थाली प्लेट किसी भी बर्तन में आप रखें। अब हम इस आगे कटिंग करते हैं पालक की। तो पालक को भी मैंने बीच में से काट लिया। मैंने बताया था ना कि मुझे आसान पड़ता है इस तरह से फोल्ड करके सब्जियों को काटना। तो इस तरह से इसे हम, इसकी भी हम बारीक कटिंग कर देंगे। वैसे हरी सब्जियों से तो बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, आप लोग को तो पता ही होगा। फिर भी चलिए मैं एकदम सिंपल तरीके का साग आज बता देती हूँ। तो इस सोवा के ऊपर मैंने पालक को भी काट कर डाल दिया है। अब हम बथुआ की कर देते हैं कटिंग, ठीक उसी तरह जैसा पहले मैंने पालक और सोवा को काटा है। बस बारीक काट लेना है इसकी, इसे फटाफट कटिंग करते हैं इसकी भी। हमारा बथुआ भी कटकर तैयार हो चुका है। ये भी अब जाएगा पालक के ऊपर। सारे साग हमारे कट चुके हैं। अब यहाँ हरी मिर्च की आती है बारी, तो इसको हम ट्रेन का डब्बा बना देते हैं और ये एक साथ सारे हरी मिर्च की हम कटिंग कर देते हैं। तो इसे हमें बारीक काटना है। हरी मिर्च भी बारीक कट चुकी है।
अब यहाँ लहसुन को हम कूट कर ले लेंगे। लहसुन की मात्रा हम ज़्यादा डालेंगे और इसे हम कूट लेंगे। आप इसे काट कर भी इसमें सब्जियों में डाल सकते हैं, लेकिन कूट कर डालने से ना स्वाद और जल्दी, मतलब साग में ना लहसुन एकदम भींग जाता है और ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़े पड़ेगी आपको। तो इसे खून कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो लहसुन को मैंने चटनी की तरह खून दिया है। यहाँ कढ़ाई भी मैंने गर्म कर लिया है, जिसमें मैंने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। जब सरसों का तेल गर्म हो जाए तो इसमें एक चम्मच आप काला सरसों डाल दें। अगर काला सरसों नहीं है तो आप पीला सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देनी है और डालनी है लहसुन जो हमने कूट कर रखा था। अब इन सबको हमें तब तक भूनना है जब तक ये गोल्डन कलर ना आ जाए। हाई फ्लेम पर ही ये सब प्रोसेस मैं कर रही हूँ। दो से तीन मिनट लगेंगे, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। देखिए इसमें लहसुन सुनहरा होने लगा है। जब ये गोल्डन कलर आ जाए तब इसमें हम साग को डाल देना है, यानी कि पालक, बथुआ और सोवा को। आप इस तरह से कई तरह से सब्जियाँ बना सकते हैं। आप किसी भी मिक्स साग, मतलब कोई भी साग आप चाहो तो पालक और सोवा का भी सा, साग बना सकते हैं, मतलब सब्जी, या फिर सिर्फ बथुए का भी इस तरह से बना सकते हैं, मिक्स साग भी बना सकते हैं। आप किसी भी तरह बनाएं, टेस्टी तो आपका बनने ही वाला है। बस इसे हाई फ्लेम पर अब क्या करना है, ढककर छोड़ देना है सिर्फ पाँच मिनट के लिए। इसे मैंने अभी मिक्स नहीं किया, छोड़ देते हैं ताकि हमारा साग थोड़ा नर्म हो जाए। ये देखिए भाप से ये नर्म हो चुका है, गर्म होकर भी। देखिए इसको आप अच्छे तरह से हमें मिला लेना है तड़के में सारे साग को। उलटते पुलटते रहते इस तरह से मैंने सारे साग को मिक्स कर लिया। अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक डालने से साग पानी छोड़ने लगेगा, जिससे हमारा साग बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। इसको नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पूरे साग में और यहाँ ढककर आप छोड़ देंगे। अब यहाँ फ्लेम हम स्लो कर देंगे ताकि स्लो फ्लेम पर हमारा साग अच्छी तरह से पक जाए। यहाँ पाँच से सात मिनट मैंने स्लो फ्लेम पर छोड़ दिया है। अब यहाँ पर मैं डालूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे जो कि मुझे नमक के साथ ही डालना था, मैं भूल गई थी, इसलिए थोड़ा बाद में डाल रही हूँ। आप नमक के साथ डालें ताकि हल्दी अच्छे से पक जाए। इसको भी हल्दी को मिला लिया है मैंने और यहाँ भी ढककर मैंने छोड़ दिया फिर से पाँच से सात मिनट के लिए, जब तक इसकी नमी ख़त्म ना हो जाए साग की, तब तक इसे हमें पकाना है। ये देखिए साग की सारी नमी ख़त्म हो चुकी है। अब इसे हम करछुल की सहायता से इसे इस तरह से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से और एक चटनी की तरह इसे हमें तैयार करना है। जितना मिक्स करेंगे एक गोंद की तरह होता जाएगा। चूँकि डंठल भी गल चुके हैं सारे। और इस तरह से देखिए हमारा मिक्स साग यानी कि पालक, सोवा और बथुआ बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसे आप थाली में निकाल कर मैं आपको दिखाती हूँ।
ये रहा गर्मा गर्म मिक्स साग। तो इसे आप चावल के साथ, दाल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी पराठों के साथ भी खा सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ रोटी के साथ खाने जा रही हूँ। प्याज का सलाद और हरी मिर्च और उस पर मिक्स अचार और उस पर मिक्स साग, तो क्या बात है। तो ये साग गया, अब ये मिक्स अचार, इसे खाइए और इस तरह से ठंडी में मिक्स साग बनाइए। तो आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।